17 तक हो गया था ना चलिए नेक्स देखते हैं को सब्सक्राइब एटीन कि फाइंड करेंट्स थ्रू इस रेश्टर तो यह किया किसी ने यहां पर यह जो कोस्टन है जो एटीन नमबर का है यह भी बहुत आसान है अगराप देखें तो पीछे को लोगने चीजेये देखिए वह appelle सकते हैं यहां पड्र किए तो यहां पर यहां पर कीके क्योंकि अगर इस किसी भी रस्री से क्रॉंस यहां पने बैटरी откры अपने म lawn कर दे तो उतना ही फिर Feedern तो इसका मतलब यहां 10 upon 10, 1 ampere current आजाएगी, इसमें current 1 ampere flow करेगी, अब अगर आपको बाहर निकालना है, तो बाहर जैसे कैसे भी clockwise चलो, anti-clockwise उसे कोई फरक तो पढ़ना नहीं, तो मैंने ऐसे दिखा दिया हैंपर, ठीक हैं, अगें clockwise यहां पर, तो आप यहां पर कैसे भी current मा होतना है, ठीक है, अगर पूरी लूप में हमें एक ही resistance दिख रहा है, तो उसमें कोई distribution दिखाने की जो होतना है, सीधे current माल लो, start करेंगे plus 20i dash minus 10 plus 10, ठीक है, 20i dash minus 10 plus 10, यह दोनों cancel हो जाएंगे, ठीक है, 10 minus 10 और plus 10, i dash की value की आगे, 0, तो इसमें आ जाएगी 1 ampere, इसमें आ इसमें किसी तरह की कोई trick नहीं दिख रही, ठीक है, जैसे आप यहाँ पर कोई single loop भी नहीं दिख रहा है, जिसमें हम direct लगा दें, या फिर कोई symmetry वाला case नहीं दिख रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है, तो ऐसे बहुत जादा उसमें दिमाख नहीं लगाना है, जै कि नॉर्मल जैसे आपको बताएं कि कोई सब में वही एक ही काम करना है, करेंट distribution और उसके बाद किर्शाफ लाप लाई कर देना है, तो यहां पर ऐसा कुछ दिख नहीं रहा, तो आप क्या करेंगे, यहां से करेंट का distribution स्टार्ट करेंगे, तो इस location से अगर आप current यहां प सब ही currents को दिखा देना है, और उसके बाद क्या करना है, current के हिजाब से plus minus लेना है, और फिर आप वही किर्शाफ लाप लाई कर देंगे, यहां पर दो equations बनेगी, दोनों को solve कर लेना है, देखें हां पर, जैसे हां पर देखो, current यहां से चली i, ठीक है, यह current यहां पर पहु इदेर, तो यह plus यह minus, ठीक है, बाकि दोनों current यहां पर मिलकर, फिर से वापस आई हो जाएंगे, ठीक है, तो अब यहां से हमने start किया, यह loop हमने यह बना लिया और एक यहां से start किया, एक माइनस आई डैस फिर यहां पर माइनस 4.5 ठीक है एक एक क्वेशन बन गई यहां पर तो इस एक क्वेशन को थोड़ा सा सॉल कर अरेंज कर लिया गया है तो इसे ओपन किया गया इस पूरी क्वेशन में आप तीन ले सकते हैं थी इधर भी त्री कॉमन लेकर इधर डिवाइड कर तो कैसे भी यह थी से डिवाइड कर तो जैसे हमें आइडिया लग जाता ना कि इसमें थी लेंगे तो यहां 3 पचेगा यहां 2 और यहां 1.5 पाइड बन गई पस्ट अब इस तरह से कर लेंगे तो 10 i dash प्लस 3 माइनस 6 i minus i dash यह हो गया 3 यहां पर जो है 3 को इथर ट्रांसफर कर दिया गया माइनस 3 और यह हो जाएगा माइनस 6 i और यह हो जाएगा प्लस 6 i dash तो माइनस 6 i प्लस 16 10 प्लस 6 कितना हो जाएगा 16 i dash and this is equal to minus 3 अब हमने क्या किया यह दूसरी कैंसल हो जाएगा यह भी माइनस प्लस कैंसल हो जाएगा तो यहां पर 16-4 12 i dash बटाई डैस क्या हो गया जी अब देखो i dash 0 आगया लेकिन यह चीज हमें पहले से नहीं पता था ठीक है पहले से गर पता होता तब तो बढ़िया था यहां 0 था यही में हम अप्लाई कर देते लेकिन पहले से नहीं पता था ऐसे माल यह कोई हम यहां 10 की वज़ा 12 कर दें तब तो 0 नहीं आएगा ना कुछ भी हमने चेंज कर दिया 3 के जिए 4 लिग दिया तो भी 0 नहीं आएगा तो फिर आपको ऐसे ही सॉल करना पड़ेगा तो यहां पर आपको निकालना है इसमें करें तो इसके लिए आपको आई की वैलू चाहिए तो आप यहां पर क्या करेंगे तो इक्वेशन 1 तो इक्वेशन 1 क्या है 3i-2 इस जीरो हो जाएगा तो यहां 3i is equal to 1.5 यहांने कि i is equal to 0.5 तो current in 6 ohm resistance हाना कि answer यही आएगा लेकिन हमने लिखा इसलिए है कि आप यह चीज भूले नहीं कि current आपने उसमें क्या दिखाई है जैसे यहां तो i-0 आ गया है तो इसमें current आई नहीं है अगर नोट करेंगा इसलिए कि आई डास जीरो आएगा इसलिए इसलिक्वेशन 1 में आई एस पूट इडास is equal to 0 in equation 1 सौन कहला है नेक्स जो को सन है 20 नंबर वो को सन अगर आप देखो तो बिल्पूल वैसे है जैसे के पिस्टर का एक को सन था ठीक है जैसे वहां पर बताया गया था वैसे यहां पर है उचा गया था एक बार को दो इसलिए टो इससे पुछा गया दाइका थिक जाए कर दो यहां प्या तो जे में भड़ाए कि ऊपर किने यह रहा था है इसनि पूछ जो जाएगा फीजैए इसमें पूछा इप रंद दा क्योंट वहिं आ चिट हुट बिय्दात था यहां पर अगर आईडस है तो आईडस यहां पर अगर इसमें से कुछ भी करेंट इदर चली गई तो फिर वो वापस कैसे हैगी क्योंकि जिधर से जाएगी उधर से return तो हो नहीं सकती तो दूसरा कोई path भी नहीं है तो इसका मतलब यह current उधर जाएगी यह इधर ही चली जाएगी तो यह जो beach का है यहाँ पर 2 ohm इसमें कोई current flow नहीं करेगी I is equal to zero because no flows अब जरा यहाँ पर एक जीस समझो जो हम लोग आगे की questions है वो हम लोग किस तरह से करेंगे उसके लिए एक point है अलाकि कुछ अलग नियम नहीं रूल कि चौशला है लेकिन उसको समझना है हमें कि कैसे हम start करेंगे और खम करने क्या जा रहे है वो पहले समझना है तो आप देखो यहाँ पर कि जैसे यही diagram अगर आपके पास होता और इस diagram में मान लिया, यहाँ पर हमने एक battery लगा दी होती, एक resistance ऐसे लगा दिया होता है, ठीक है, यहाँ पर एक और resistance लगा दिया होता है, यहाँ पर एक resistance लगा दिया होता, एक battery लगा दिया, ऐसे कहीं पर भी कुछ भी लगा दिया, पी और क्यू के बीच का potential difference बताओ क्या होगा ठीक है कहीं पर भी यहाँ पर मानलिया point रख दिया A और यहाँ पर point रख दिया B और आपसे कह दिया गया A और B के बीच का potential difference बताओ या फिर आपसे कह दिया गया कि अगर A का जो potential है वो 0 है, ठीक है, तो B का potential बताओ क्या होगा, या B का potential 0 है, तो A का बताओ, इस तरह से कोई कुस्तन आपको दिया जा सकता, पूछा भी गया आपके हैं, तो अगर इस तरह की situation हो, कि कहीं पर भी circuit में कोई भी 2 point रख दिये गए हैं, तो उनके बीच में potential difference आपको अगर निकालना है, या किसी एक का 0 या कुछ भी है, तो दूसरे का potential difference निकालना है, तो हम कैसे calculate करेंगे, तो वापस आते हम लोग theory वाले part पे, एक point उसको समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, कुछ अलग निियम नहीं है, सबकुछ वाई है, बस कैसे लग हैं, जासे हमने एक circuit दिहा जारा कर एक circuit हो सकता है, या circuit का कोई part हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो जैसे एसे आप के सामने आपके दे दिया अब uniquर Gentili at v Word कि Стasad, ऐ एक में भी तो जैसे उसने कहे दिया A और B के बीच potential difference बताऊ तो यहां पर देखो उसने current दिया आई तो यहां तक गई यहां दो पार्ट हो गए current के I dash और I minus I dash ठीक है दोनो current यहां पर add हो गई और फिर से वापस I बन गई सबसे पहला काम हम लोग क्या करते है current के हिसाब से plus minus बनाते हैं तो current के हिसाब से plus minus current इधर plus minus current this side में plus minus current इधर plus minus बनाते है then हमें लिखना है VA minus VB तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे VA minus VB equal to ठीक है पर equal का sign लगा दिया तो VA minus VB equal to and then क्या लिखना है आपको plus अब यहाँ पर जैसे आप आपको A और B के भी जगर potential सबसे पहले से दो दो डार्कर्व दो अब किर्चॉब श्रा लगाते हैं, इकॉल करके किर्चॉब श्रा लगाएंगे, तो चलेंगे यहाँ से, प्लस IR1, ठीक है, फिर यहाँ पर, प्लस V1, ठीक है, फिर यहाँ पर, प्लस I dash, I dash current आ रही है ना, I dash R2, और फिर, माइनस V2, और फिर, प्लस IR1, ठीक है, सब कुछ ब कर दिया, तो VX minus VY equal to, यहाँ से चलेंगे, V1, ठीक है, प्लस V1, ठीक है, प्लस I dash R2, माइनस V2, यहाँ पर पहुच गए, ठीक है, वही आगे, लेकिन अगर आप देखो, तो X से Y तक के लिए, एक और भी रास्ता है हमारे पास, ठीक है, तो अगर हम इधर से चलते, तो क् प्लस I minus I dash R3, और सीधे Y पर पहुच गए, तो यह देखने में आपको अलग लग रहा है, यह देखने में आपको अलग लग लग रहा है, लेकिन यह दोनों अगर आपको values दे दी जाएंगे, जैसे माले I dash R1, R2, V1, V2, सब कुछ दिया होता, तो जब आप solve करते, तो अग हमें पता चल गया कि दोनों जगे से एक ही result आ रहा है, तो अगर आपको use करना होगा, follow करना होगा, तो आप उपर वाला पात फालो करोगे और नीचे वाला, नीचे वाला फालो करोगे, उपर ज़्यादा करना पड़ेगा, तो तुरंत बोल देते हैं सोचते नहीं, यहाँ एक point से दूसरे point तक जाने के कई रास्ते हैं, जैसे मालिया A से B तक जाना था, तो हम सीदे सीदे गये थे, हम चाहते तो ऐसे भी सकते थे इधर जाते हैं, फिर इधर जाते हैं, और फिर रिजर्ट सेम ही आएगा, मतलब एक point से दूसरे point तक जाने के अगर कई रास्ते हैं तो आप कोई भी रास्ता फालो करोगे, आपको रिजर्ट एक ही मिलेगा, बस सर्त यह है कि जो रास्ता फालो कर रहे हैं, उसमें सारी चीजे नोन होनी चाहिए, जब सब कुछ पता होगा, तभी तो आप सौल कर पाओगे, पतला लगा उसमें कोई चीजा नोन है, तो आप भूम कर जाओ, आंसर आपका एक ही आना है, तो इसको नोट कर लें, वापस आजाएंगे, कुछ संस पर, 21 नमबर ट्राई करें, और बताएं क्या आएंगे आएंगे आएंगे, क्या आएगा, परस्ट आप सना जाएगा, विल्कुल सही है, परस्ट आप सन 48 वोर्ज, इसमें क्या कहा गया था, तो पोटेंसिल डिफ्रेंस बिविएंड बी इन दा फालोइंग फिगर इस, तो पोटेंसिल डिफ्रेंस आपको A और B के बीच निकालना है, तो आप यहाँ पर वैसे ही जैसे भी बताएगे, वैसे अपलाई करते वी चले जाएंगे, करेंट 2 एंपीर है, तो सब कहीं 2 एंपीर ही करेंट रहेगी, एक ही ब्रांच है, प्लस माइनस, प्लस माइनस, प्लस माइनस, तो हमने क्या लिखा, VA-VB, अब यहाँ पर VA-VB हम लोग फिर से वापस स्टार्ट करेंगे यहाँ से, तो प्लस I into R, यानि कि 2 into 6, 12, फिर यह क्या हो जाएगा, plus 12, फिर यहाँ पर जाएगे, तो plus 2 into 9, वही I R, 18, फिर आजाएगा, minus 4, फिर आजाएगा, plus 5 into 2, 10, तो यहाँ पर क्या जाएगा, यह सब पुरा solve कर लेंगे, तो 48 वोल्ट आ जाएगा, यहाँ पर आपने एक चीज ध्यान दिया, कि जो भी concept बताया गया, यह जो यह बताया गया, ठीक है, इन दोनों में current आपको पहले से दे दी गई, ठीक है, लेकिन आप सोचो कर current नहीं दी गई होगी, तो आपके लिए पहले यहाँ पर आपको करना क्या पड़ेगा, current आपको पहले निकालनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप apply कर पाएंगे, ठीक है, इसका मतलब current पहले निकालना रहेगा, और फिर आप यह concept apply करेंगे, ठीक है, next question देखते हैं, find resistance and potentials of envy, potential difference नहीं, यह circuit आपको open लग रहा है, जैसे यहाँ पर आपको लग रहा है कि यह circuit open, लेकिन actual में open नहीं, grounded है, दोनों ही ground है, तो आप चाहें तो दोनों को एक में मिला दो, ठीक है, यह की जगे फिर ground लगा दो, ground से उभी जड़ा, ground से उभी जड़ा, मतलब आपस में connected है, यही तो कहेंगे, तो इस तरह से यह circuit close है, open circuit नहीं है, तो आप आराम सी कर्चाप लगाएंगे, और तभी यहाँ पर current flow करते हुए आपको दिखाया गया है, ठीक है, तो यह जो भी आपको बताया जा रहा है, जैसे यह पिछला circuit है, तो यह क्या open circuit थोड़े है, यह आपको खाली दिख रहा है open, है नहीं open, क्योंकि अगर यहाँ से current flow कर रही है, तो वो current कहीं से तो आई होगी ना, किसी बैटरी से ही तो current आई होगी, और किसी बैटरी में वापस जाएगी, ऐसे थोड़े open में flow कर सकती है, तो वो सिर्फ दिख रहा है, दिखा दिया जाता है, बट वो circuit open नहीं है, बल्कि वो close circuit ही होता है, ठीक है, तो ऐसे यहाँ पर है, तो आप देखो, यहाँ से अगर हमें current इसमें दिख रही 1A, तो हमें पता है कि यहाँ से 1A की current ही flow कर रही होगी, ऐसे पूरे में, ठीक है, क्योंकि यह पूरा circuit close आप imagine करो, तो पूरे में 1A की current flow करेगी, इसके इसाब से यहाँ plus minus रख था, यहाँ plus minus रख था, यहाँ plus minus, यह चुकि ground है इसका potential 0, ground है potential 0, तो जैसे वहाँ पर point था A और B, तो हम A से B तक चलते थे, तो वैसे यहाँ पर VG और VG दोनों सेम ही है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे VG minus VG is equal to, और फिर वहाँ से चलना है, start करो, plus 2 into 1, ठीक है, फिर minus 12, plus 2 into 1, minus 12, plus I into R, यानि कि 1 into R, ठी ठीक है, तो अब यह तो दोनों 0 ही है, तो 0 कर दिया, तो यह 0 हो गया, यह हो गया 2 minus 12, plus R, और यह हो गया plus 4, ठीक है, तो यहाँ पर 4 plus 2, 6, तो minus 6 होगा, इधर जाएगा, plus हो जाएगा, यानि कि R की value क्या आगे, 6, ठीक है, अब देखो A और B के potential निकालने, तो आप जैसे A से G की तरफ चलो, ठीक है, तो VA minus VG, तो अगर आप VA minus VG करेंगे, तो क्या करेंगे, plus I into R, VA minus VG is equal to plus I into R, तो VG तो हो गया 0, तो VA के value क्या आगे, 4 बोल, ऐसे आप देखो, VB minus VG, तो यहाँ से इधर चलेंगे, तो plus 12 minus 2 into 1, plus 12 minus 2 into 1, कितना जाएगा, 10 बोल, ठीक हो जाएग next question है, 23 number, यह आप क्या पूछा भी गया था, इन दा और यहाँ पर बिल्कुल जैसे अभी हम आपको से पहले diagram जो समझा रहे थे, बिल्कुल वैसे यह है, in the circuit shown in figure, if the potential at point A is taken to be 0, the potential at point B is, ठीक है, क्या कहा गया, कि अगर A का potential आप क्या ले ले, 0 यहाँ पर, ठीक है, तो अभी आप से क्या बताया गया था, कि आप कोई भी रास्ता यहाँ पर अपना सकते हैं, A से B तक पहुँचने का, current वगरा तो सब आपको दिया ही गया, तो अगर उसने कह दिया, B का potential आपको बताना है, और A का potential क्या है, 0, तो आप चाहे इधर से आजाओ, यहाँ पर, चाह तो यह तो आप follow नहीं कर पाए, अब value नहीं है, तो आप solve कैसे करोगी, ठीक है, तो इसको हम छोड़ना पड़ेगा हमें, मतलब यह रास्ता हम नहीं follow कर सकते हैं, अगर हम इधर से इधर आएं, तो उसने R1, R2 लिख दिया, लेकिन उसकी value नहीं दी, और option में तो कहीं R1, R तो दिख नहीं रहा, इसका मतलब हम इस रास्ते से आतो सकते थे, आंसर वहीं आता, लेकिन problem में उसने value नहीं बताई कि यहां पर है क्या, तो फिर हम यहां भी नहीं follow कर सकते हैं, तो हमारे पास बच रहा है सिर्फ यह वाला रास्ता, ठीक है, यह रास्ता, इस रास्ते में current वो इधर जाएगी, तो इसका मतलब इस रास्ते के हमें सारी चीजे पता हैं, इसलिए हम यही बीच वाला रास्ता यहां पर follow करेंगे और solve कर लेंगे आराम से, ठीक है, तो आप देखो यहां पर, कि हम यहां से यह 2 ampere, यह 1, यह 1 इधर चलेगे, यह 1 ampere इधर चलेगे, आप इस 1 के हिसाब से यहां पर plus, minus रख देंगे, current के हिसाब से, चलते हैं यहां से, B से, VB minus VA, तो यहां से चलो, क्या हैगा सबसे पहले, minus 2, फिर, क्या हैगा, plus 2 into 1, और फिर यहां पर, plus 1, ठीक है, plus 1, cancel कर दिया, VB is equal to plus 1, वो रटा गया, तो यह VA जो है, वो तो 0 हो तो VB की वैलू आजाएगी, plus 1, अब जैसे next question है, 24 number, यह note हो गया, ना से, next question है, 24 number, उसमें आप देखो, उसने सब कुछ दे रखना है, लेकिन current नहीं थी, अभी problem होगे, क्योंकि अभी तक जो भी था, उसमें current आपको पता थी, तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी, तो हम अप current नहीं पता है, तो पहले आपको current यहां पर निकालना पड़ेगा, ठीक है, तो अगर हम इस case में देखें, तो find potential difference between DMV, T और BKV, potential difference पता करना है, लेकिन आपको current यहां पर नहीं पता है, ठीक है, तो आप पहले ऐसे समाझ लेते हैं, वो बात में नोट कर लेते हैं, तो यहा करेंगे, तो अगर मालों, यहां भी एक battery connect कर देता, इधर भी connect कर देता, तो आप सोचो, पूरा loop बना बना के पहले आपको solve करना पड़ता, तो वही calculation बहुत जादा हो जाता, उसके बाद फिर आपको potential difference निकालना और एक दो step extra करने पड़ते, तो बहुत जादा हो जाता, क तो हमें यहां से चलने वाली current पता चल जाएगी, और उसने देखो एक चीज और की, इस branch का total resistance कितना, और इस branch का, मतलब दोनों branch का resistance भी बराबर, मतलब यहां की अगर current आपने निकाल ली माले वो current आ गई 2 ampere, तो 1 इधर जाएगी, 1 इधर जाएगी, मतलब उसमें भी current भी 6 और 6 क्या हो जाएगा, 3, 3 होगा ना, parallel में है, तो parallel में आधा हो जाएगा, 6 by 2, 3 और यह जब हटाएंगे, 3 लगेगा, 3 in 1 और 1 के साथ, series में आएगा, parallel में, series में आजाएगा ना, इसको पुरा हटा देंगे, तो series में आजाएगा, तो 3 plus 1 plus 1, कितना आगया, 5, ठीक है, 5 ohm R equivalent आगया, V की value क्या है, 10, 10 upon 5, कितना जाएगा, 2, और 2 ampere current आगया, 1 इधर, 1 इधर, ठीक है, मतलब इतना असान उसने data दे दिया, कि हमें 10 भी नहीं चलाने की जरूत थी, ऐसे वो solve हो जाना था, ठीक है, तो यह टोटल यहाँ पर आगयी current 2 ampere, अब 1 ampere इधर गयी, 1 ampere current इ लिखेंगे, तो हमेसा high minus low होता है, यहाँ पर आपको नहीं पता है, क्या high क्या low है, तो आपने ultra लिख दिया, D और B के बीच में, मतलब आपने D और B लिखा, लेकिन आपने D और B ना लिखकर, B और D लिख दिया, तो वो minus में आ जाएगा, अगर वो minus में आ गया, तो आपक क्यों ही आजाएगा, तो बस D से B तक आजाओ, आप D से B चाहें इधर से घूम कर आजाओ, चाहें आप इधर से घूम कर आजाओ, चाहें यह बड़े वाले path को follow करके आजाओ, answer, same ही आना है, तो हम क्या करेंगे, सबसे छोटे path को follow करेंगे, तो आप देखों यहाँ पर, यहाँ पर यह पुरा हो गया 6, यह पुरा हो गया 6, 6 और 6 हो जाएगा 3, 3, 1, 1, 1, तो यह तो हम लोग निकाल ही सकते हैं, आराम से, लिख दिया गया R equivalent, 3 plus 2, 5 हो, और I is equal to V divided by R equivalent, कितना आगया 2 ampere, अब 2 ampere current यहाँ होने के बाद आई है, ठीक है, तो यह 2 ampere current यहाँ पर आ प्लस यह माइनस, तो अब आप चलो D से भी, तो अगर हम D से भी जा रहे हैं, तो हम इनी दोनों में move कर रहे हैं, इसलिए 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 पर मार्क किया, बाकी हमने कहीं मार्क ही नहीं किया, तो यहाँ से चलेंगे क्या हो जाएगा, प्लस 1 into 4, यानिकी 4, और फ नेक्स देखते हैं, in the circuit zone, the cells A and B have negligible resistance for VA is equal to 12 volt and R1 is equal to 500 ohm, R is equal to 100 ohm, the galanometer G shows no deflection, मतब यह जो galanometer इसमें किसी तरह का कोई deflection नहीं है, the value of VB, AI PMT 2012 में पूछा गया था, similar question NEET 2023 में पूछा गया था, अब जैसे यह similar लिखा, तो जब यह question पूछा गया था, तो यह question तो मैंने यहाँ पर रखा था, ठीक है, डाल दिया था, और यह question है, इसी में question और ऐसे मैंने बदल कर एक question था, तो वो मैंने रख दिया था, इसमें self- question number 70, ठीक है, 70 number का question है, आप वहाँ पर देख लेना, तो जो 70 number का, 70 number का question है, आप देखें, जो यह पूछा गया था, नीट में, ठीक है, concept यही उसमें भी लगेगा, ठीक है, सेम, लेकिन वो बिलकुल वैसे ही था, जो उसमें unknown था, वही unknown, कि हमने उसमें दे रखा है, 70 number में और वैसे ही बिलकुल question वो दिया गया था, ठीक है, similar question, बस थोड़ा सा data बदला हुआ था, यह हम अपनी तारीफ नहीं कर रहा है, ठीक है, तुमको बता रहे हैं कि self violation के question भी कितने important है, पहले भी हम आपको बता चुके हैं, कौन-कौन से question self violation से पूछे गया थे, attitudes भी पूछ तो और similar type से भी questions पूछे जा चुके हैं, तो बताते रहते हैं कौन सा question कहां पर है, बिलकुल वैसे पूछा गया था, इसलिए हम कहते हैं, self violation के भी question करो, सोचो यह question आप exam में बैठे हैं, और बिलकुल वैसा ही question मिल गया, तुम्हें दिमाग ही नहीं लगाना है, ठीक है, त बैठके पढ़ते रहोगे, सोचो गे, दिमाग लगाओगे, तो ऐसे अगर 5-6 question, 7 question, अगर आपको मिल गए, ठीक है, तो उतना तो आपका time ही safe हो जाएगा, और उससे कहीं ज्यादा question दो मिलेंगे, बस तुम्हें एक बार पुरा assignment prepare to quarter, तो हम लोग यहां पर देखते हैं क् उसने जी जो है, वो उसमें कहा, इसमें galanometer में कोई deflection नहीं, तो आप deflection ना होने का मतलब फिर current क्या होगी, zero current हो जाएगी, अब सोचो जब इस वाली branch में कोई current ही नहीं है, तो जो current यहां से चलेगी, वो current इधर ही तो जाएगी, और गोम कर वापस यहां जाएगी, तो इ सीधे लिग दो, I is equal to total, total resistance, उससे कोई मतलब ही नहीं, तो अब आपको यहां पर current मिल गई, लेकिन उसने पूछा तो VB की value है, तो हमें पता हैं कि VB इन दोनों point के बीच में ही तो connect है, यहां पर यही तो है, तो यहां हमने पीछे भी आपको कुछ कोस्तन ने बताया, कि अ बैटरी उतना ही potential difference यहां पर generate कर देगी, और उसने यह चीज आपको hint दे दी थी कि current इधर नहीं जा रही है, तो उससे हमें आसानी से current मिल गई, तो जो potential difference यहां होगा, वही तो VB होगा, क्योंकि यह दोनों parallel में है, तो जो potential difference यहां है, वही यहां, यह कहते जो यहां है, व होगा, तो यहां भी potential drop होगा, तब ताम सारी चीजे दिमाग में चलने लगते, लेकिन जब उसने कह दिया है, तो गैलनोमेटर का कुछ resistance होगा, तो लेकिन वहां कोई potential drop ही नहीं होगा, तो जो potential difference यहां, वही सीधे सीधे battery के cross हो जाएगा, आप देखो यहां पर, I is equal to zero, य यहां पर ही चली जाएगी, I is equal to total EMF upon total resistance, total EMF हो गया VA, total resistance R1 प्लस R, ठीक है, यह 12 दिया गया है, R1 प्लस R, एक 500 दिया गया है, R1 की value और वो दिया गया 100, 600, 1 by 50 हो गया, VB की value I into R के परावर हो, I into R, I की value 1 by 50, R की value 100, यह 100 दिया गया ना, और I कितना निकाला, 1 by 50, कितना आ गया था, तो उसने क्या किया था, I यहां पर पता था, ठीक, बस यह उसमे R unknown कर दिया गया था, ठीक है, तो I के लिए और VB के लिए चीज़े पता थी, और बस R unknown किया गया था, ठीक है, तीन क्वेस्टन आगे जो दिये गया है, वो capacitor related है, और capacitor में जैसे हम लोग चीज़े पढ़ चुके हैं, लेकिन capacitor में भी हम लोग किर्चॉफ ला यूज कर सकते हैं, ठीक है, तो capacitor में कैसे किर्चॉफ ला यूज करना है, वही इन तीन questions में बताया जा रहा है, हलांकि ऐसे questions अभी तक नहीं पूछे गए हैं, बट पूछे जा सकते हैं, क्योंकि capacitor भी तो syllabus में है किर्चॉफ ला भी syllabus में, तो resistance में तो apply कराया गया कई बार, वो जगता कभी capacitor में दे दे, तो हमें एक दो तीन question में समझ में आ जाएगा, कि capacitor के लिए हमें कोई नई चीज नहीं करना है, जैसा हमने पढ़ रखा है, वैसे ही करना है, बस क्या होगा, जैसे एक loop की अगर हम ब जाएगा, जहाँ आई यार, वहाँ क्यूब आई सी, बाकि सब कुछ एकदम similar ही रहेगा, ठीक है, तो आप देखो जड़ा है, पर point charge on each capacitor, तो जैसे अगर आप देखो, यहाँ पर charge इधर से दिखाया गया, यह प्लस क्यों, उसने पहले से दिखा दिया, तो यह क्यों चार् कि जिस plate पर charge पहले पहुंचता है, उसको क्या कर देता है, plus, और दूसरी plate पर induced होता है charge, क्या होता है, minus, तो यहाँ plus, यहाँ minus, आगे जाएगा charge, फिर यहाँ पर पहुंचेगा इस वाली plate पर, इसको plus करेगा, आगे minus और वापस फिर से बैटरी में, ठीक है, वैसे हमने कर दिया, जैसे उसमें resistance में करते हैं, कि जिधर current जा रही, plus से minus, वैसे ही जिधर charge जा रहा है, plus से minus, फिर क्या करेंगे, कहीं पर भी कोई corner से start किया, और वापस वाहीं पर घूम करा जाना है, तो यहाँ से चले, अब चाहे clock wise चलो, anti clock wise, उससे कोई problem नहीं है, यहाँ पर चलें करेंगे, minus, क्या लिखेंगे, minus q by c, ठीक है, voltage ही लिखना है, पीछे भी क्या बता है, v is equal to क्या होगा, q by c, तो minus q by 4, फिर यहाँ पर गए, plus 12, यहाँ पर गए, minus q by 8, यहाँ पर गए, minus 6, सारी चेव ऐसे लिख दीगें, फिर यहाँ पर यह क्यू वाले term एक साइड में, य इसको solve करेंगे, यहाँ से क्यू solve कर लिया गया, 16 µ कुलामा जाएगा, देखो यह जो हमने आपको बता है, plus minus, इससे आपके लिए बहुत ज्यादा ही आसानी है, क्योंकि अगर आप रटने वाले method पर जाएंगे, तो confuse हो जाते है, इसमें क्या होता है, सब कुछ सामने ही है तो इसमें sign कभी गलत नहीं होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी आप जब भी question करो, थोड़ा alert रो, क्योंकि कई बार होता है, जल्दबाजी में ही हम कुछ अपने इसाब से गलती कर देते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, कुछ भी लिख देते हैं, तो गलत नहीं होता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा careful रहेंगे, क्योंकि जब sign की बात आती है, तो कहीं plus की वजए बस minus लग गया, दिवांग से उतर गया, या कैसे भी वहाँ पर हमें कुछ गलत का दिया, तो प्रक्वस्टन ही गलत हो जाएगे.